दोस्तों आप सभी का बहुत सारा कमेंट आ रहा था कि मुख्यमंत्री मईया सम्मान योजना के अंतर्गत ऑनलाइन अप्लाई कैसे कर सकते हैं, step by step online form को कैसे फिलअप कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हम लोग डिटेल्स में जानेंगे। आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं यदि आपके पास csc आईडी और पासवर्ड है और आपके आईडी को एक्टिवेट किया गया है इस योजना के लिए, तो ऑनलाइन अप्लाई आप कर सकते हैं। तो प्रोसेस को जानने के लिए इस वीडियो को लास्ट तक जरूर वॉच कीजिए। और वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि यदि आपके पास प्रिंटर नहीं है स्कैन करने के लिए तो आप अपने मोबाइल से भी सारा डॉक्यूमेंट्स को स्कैन करके अपलोड कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। दूसरी बात, यदि आपके पास ग्राहक जो फॉर्म लेके आ रहे हैं वो फॉर्म यदि कलर में नहीं है, जेरोक्स है, तो भी आपका वो फॉर्म चलेगा, कोई प्रॉब्लम वाली बात उसमें नहीं है। तो चलिए अब वीडियो को शुरू करते हैं। हेलो एवरीवन, मैं हूं आपका भाई Kishore, welcome to Kishor digital world. दोस्तों चैनल पर पहली बार हैं तो प्लीज Subscribe कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि सरकारी स्कीम से रिलेटेड लगातार सही इन्फॉर्मेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए देर न करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए सबसे पहले मुख्यमंत्री मईया सम्मान योजना का ऑफिशियल website में आना होगा, जिसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, तो वहां पर भी क्लिक करके आप इस website में आ सकते हैं, या फिर व्हाट्सएप और Telegram ग्रुप में भी मैंने लिंक को भेज दिया है, तो वहां से भी आप डायरेक्ट इसमें क्लिक करके आप आ सकते हैं। तो जैसे आप मुख्यमंत्री मईया सम्मान योजना का ऑफिशियल website में आ जाएंगे, यहाँ पे आपका डैशबोर्ड कुछ इस तरह से खुल जाएगा, जिसमें ऊपर में ही आपको प्रज्ञा can log in करने का ऑप्शन दिख जाएगा, जिसमें आपको क्लिक कर लेना है। प्रज्ञा can log in करने के लिए सबसे पहले आपका csc आईडी को यहाँ पे फिल करना होगा, जो आपका पासवर्ड है csc आईडी का, उसे फिल करके जो कैप्चा नजर आ रहा है उसको फिल करके लॉगिन या साइन इन के बटन पे आपको क्लिक करना होगा। दोबारा से आपको csc आईडी को फिल करके री वेरीफाई csc आईडी पे क्लिक करके आपको दोबारा से वेरीफाई कर लेना है। यदि आपका आईडी को approve कर दिया गया है तो आपका री वेरीफाई हो जाएगा और रीडायरेक्ट हो जाएंगे आपका दोबारा से इस website पे। इस website में जैसे आप लॉगिन हो जाते हैं, थ्री लाइन का ऑप्शन आपको लेफ्ट साइड में दिख रहा है, जिसमें आप क्लिक करेंगे एंड यहाँ पे एंटर आधार का ऑप्शन में आपको क्लिक करना होगा। लाभुक का आधार नंबर को यहाँ पे फिल करना होगा। नीचे आपको एक बॉक्स दिख रहा है I agree का, इसमें आपको क्लिक करना होगा। उसके बाद कैप्चर बायोमेट्रिक का ऑप्शन में आपको क्लिक करना होगा। इससे पहले आपका लैपटॉप में या आपका कंप्यूटर में मंत्रा का फिंगरप्रिंट डिवाइस लगा हुआ होना चाहिए, साथ ही आपका आरडी सर्विस इंस्टॉल होना चाहिए, तो ही आपका फिंगरप्रिंट यहाँ पे काम करेगा। उसके बाद जैसे आप यहाँ पे कैप्चर बायोमेट्रिक में क्लिक करते हैं, आपका फिंगरप्रिंट डिवाइस में लाइट जलेगा, जिसमें ग्राहक से फिंगर को लगवा लेना है। जैसे आपका फिंगरप्रिंट सक्सेसफुली कैप्चर हो जाएगा, राइट साइड में कैप्चर सक्सेस का ऑप्शन दिखेगा और यहाँ पे ऊपर में भी आपको सक्सेस का एक पॉपअप आपको शो हो जाएगा। ये प्रोसेस जैसे आप कंप्लीट करते हैं, आधार में जो भी डिटेल्स दिया हुआ है, लाभुक का नाम और बाकी सारा डिटेल यहाँ पे ऑटोमेटिक बहुत सारे डिटेल्स देखने को मिल जाएगा। आधार कार्ड में जो फोटो है वो भी यहाँ पे ऑटोमेटिक आ जाएगा। उसके बाद एक फोटो आपको लाइव यहाँ पे कैप्चर करना होगा, इसके लिए कैमरे के सामने लाभुक को लेके आ जाएंगे। उसके बाद यहाँ पे कैप्चर का ऑप्शन में जैसे आप क्लिक करेंगे, लाभुक का फोटो कैप्चर हो जाएगा और यहाँ पे दोनों फोटो आप देख पाएंगे, एक होगा आपका आधार कार्ड वाला और दूसरा जो अभी आपने कैप्चर किया। उसके बाद यहाँ पे थाना का ऑप्शन आपको खाली दिखेगा, जिसमें आपको थाना का ऑप्शन यानी थाना कहाँ है वो आपको फिल करना होगा। उसके बाद जिला का ऑप्शन में यहाँ पे आप सेलेक्ट करेंगे कि कौन सा जिला से आप हैं। फिर आपको शहर यानी अंचल यानी प्रखंड, प्रखंड को आपको यहाँ पे सिलेक्शन करना होगा कि कौन से प्रखंड से हैं। फिर पंचायत का सिलेक्शन करना होगा और यहाँ पे आपको मतदाता पहचान पत्र संख्या आपको फिल करना होगा, जो कि जीएसटी से शुरू है और ये नंबर आपको वोटर कार्ड में देखने को मिल जाएगा। आधार नंबर यहाँ ऑटोमेटिक आपको दिखेगा। बैंक खाता संख्या यहाँ पे आपको फिल करना होगा, लेकिन बैंक खाता संख्या आपका सिंगल वाला होना चाहिए, किसी के साथ ज्वाइन खाता आपका यहाँ पे फिल नहीं करना है। उसके बाद यदि आपका आधार लिंक है तो यहाँ पे हाँ में क्लिक करना है, नहीं है तो नहीं में क्लिक कर देना है। फिर आपको यहाँ पे बैंक शाखा का नाम आपको यहाँ पे फिल कर देना है, यानी कौन सा बैंक का यहाँ पे बैंक खाता आप यूज कर रहे हैं, साथ ही शाखा। उसके बाद आईएफएससी कोड फिल करेंगे और राशन कार्ड नंबर आप यहाँ पे फिल कर देंगे। नीचे यहाँ पे पैन कार्ड नंबर फिल करेंगे, यदि आपके पास पैन कार्ड है तो फिल करेंगे, नहीं तो ये ऑप्शनल है, इसको खाली छोड़ देंगे। उसके बाद यहाँ पे कोटि सामान्य अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति या अन्य पिछड़ा वर्ग जो भी है उसे सेलेक्ट कर लेंगे। जन्म तिथि ऑटोमेटिक आपका आधार से आ जाएगा, आयु ऑटोमेटिक यहाँ पे दिखेगा, कुछ करने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे आपका पहचान चिन्ह को फिल करना होगा, यानी कि कोई तिल का निशान या कट का निशान जो भी चिन्ह है उसे फिल करेंगे। अपना मोबाइल नंबर को यहाँ पे फिल कर देंगे। उसके बाद आवेदिका विवाहित है या नहीं है, नहीं है तो नहीं में टिक करेंगे और विवाहित है तो हाँ में टिक कर देंगे। उसके बाद विवाहित होने के बाद यहाँ पे कोई और स्थिति यदि लागू होती है, या तो विधवा है या तलाकशुदा है या परित्यक्ता है, कुछ नहीं है तो यहाँ लागू नहीं है, ऐसे में टिक कर देंगे। उसके बाद इसके साथ साथ कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आप इसके साथ में लगा रहे हैं, जैसे कि आधार कार्ड, मतदाता पहचान पत्र, bank passbook, PAN card, ration card और स्वघोषणा पत्र। स्वघोषणा पत्र आपका फॉर्म हो गया, जो भी चीजें आप फॉर्म के साथ में लगा के रखे हुए हैं सब में टिक कर लेंगे। यदि आपके पास पैन कार्ड नहीं है तो पैन कार्ड वाला ऑप्शन में इसको टिक नहीं करेंगे तो उसको अपलोड करने की जरूरत नहीं पड़ेगा। टिक कर लेने के बाद यहाँ पे आपका सारा लिस्ट देखने को मिल जाएगा। छह प्रकार का ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा यदि सब में आप टिक करके रखे हुए तो। और इनमें से केवल पैन कार्ड आपका ऑप्शनल है जिसमें स्टार मार्क नहीं लगा हुआ है, यानी कि पैन कार्ड है तो अपलोड करेंगे, नहीं तो इसको खाली छोड़ देंगे। बाकी सारा डॉक्यूमेंट्स चूज फाइल पे क्लिक करके आपको चूज कर लेना है। इससे पहले आपको स्कैन करके रखना है, प्रिंटर नहीं है तो आप मोबाइल से भी स्कैन कर सकते हैं या फोटो खींच के रख सकते हैं। तो सारा डॉक्यूमेंट्स को यहाँ पे स्कैन करके रख लेंगे। उसके बाद चूज फाइल में क्लिक करके आप एक एक करके सभी डॉक्यूमेंट्स को यहाँ पे अपलोड कर देंगे। सभी डॉक्यूमेंट्स को एक एक करके जैसे आप चूज कर लेते हैं, उसके बाद आप यहाँ पे नीचे घोषणा का एक ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा। मैं निष्ठापूर्वक घोषणा करती हूँ कि उपरोक्त सभी तथ्य सत्य है, मैं इस योजना के तहत लाभ प्राप्त करने के लिए संपूर्ण पात्रता रखती हूँ। इसमें टिक कर देंगे और अप्लाई पे आप क्लिक कर देंगे। अप्लाई पे क्लिक करते ही आपका सक्सेसफुली अप्लाई हो जाएगा। उसके बाद आप बेनिफिशियरी लिस्ट पे क्लिक करेंगे, जिसमें आपका वहां पे लिस्ट में जितने भी आपने अप्लाई किए हुए हैं सबका नाम आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे सिंपली नाम के सामने आपको क्लिक करना होगा। नीचे यहाँ पे डिटेल्स में आप क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप सारा डिटेल्स में आप देख पाएंगे कि कौन कौन सी चीजें आपने क्या क्या फिल किया हुआ है। आप डॉक्यूमेंट्स को भी चाहेंगे तो देख सकते हैं। लास्ट में यहाँ पे प्रिंट वाले ऑप्शन जो कि राइट साइड में ऊपर में दिख रहा है, इसमें क्लिक करके आप प्रिंट करके या सेव करके रख सकते हैं, या तो आप प्रिंट करके स्लिप दे सकते हैं लाभुक को। इतना करते ही आपका ऑनलाइन सक्सेसफुली कंप्लीट हो चुका है। इसके बाद जांच होगी संबंधित अधिकारियों के द्वारा और अंतिम जांच होगी वीडियो के माध्यम से या अंचल अधिकारी के माध्यम से। और वहां पे अप्रूवल मिल जाने के बाद जिला स्तर से कंप्लीट अप्रूवल मिल जाने के बाद आपके फोन में एसएमएस के माध्यम से सूचना मिल जाएगा। साथ ही आपको एक वॉइस कॉल के माध्यम से भी इसकी सूचना मिल जाएगा। तो I hope इस वीडियो के माध्यम से Apply Online करने का पूरा प्रोसेस आपको पता चला होगा। वीडियो पसंद आया तो एक लाइक कर दीजिए एंड ऐसे ही सरकारी योजना से रिलेटेड लगातार सही अपडेट्स को जानने के लिए चैनल को Subscribe कर लीजिए। मिलते हैं किसी इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you. आपका दिन शुभ हो।